हेलो स्टूडेंट, जितने भी CUET 2023 के एस्पिरेंट है, ध्यान से सुनो, आज आपके लिए बहुत बड़ा दिन है। लाइक लिटरली बहुत बड़ा दिन होने वाला है आज, क्योंकि आज है थर्टी अप्रैल और आज के दिन कुछ ऐसी चीजें रिलीज होने वाली है, कभी भी हो सकती है आज के दिन में, जो अब तक की सबसे बड़ी न्यूज होगी। जितने भी अपडेट अभी तक आए हैं उन सभी अपडेट में से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट ये आज का होने वाला है। और मैं चाहता हूं कि आप इस चीज को समझो कि इस अपडेट की क्या सिग्निफिकेंस है, ये जो न्यूज आज आने वाली है, इतना बड़ा दिन है आपके लिए, इसका क्या इंपॉर्टेंस है, क्या जो नोटिस आएगा एग्जैक्टली उसका क्या काम है, ये चीज आपको समझना पड़ेगा जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले जितने भी CUET के एस्पिरेंट हैं, जितने भी बच्चे आखिरी के 20 दिन 15 दिन के अंदर तैयारी करना चाह रहे हैं, देखो अभी तो तुम अगर शुरू करने वाले हो तो टॉप नहीं कर सकते हो, ये मैं साफ बता दूं। अभी तुम तैयारी करके अच्छे से एग्जाम निकाल सकते हो, लेकिन तुम टॉप नहीं कर सकते हो अगर तुम अभी शुरू कर रहे हो। एंड जो बच्चे ऑलरेडी शुरू कर चुके हैं प्रैक्टिकली स्पीकिंग, एंड वो तैयारी कर चुके हैं बट उन्हें रिवीजन की जरूरत है या फिर उन्हें मॉक टेस्ट या टेस्ट सीरीज की जरूरत है, तो घबराओ मत। हमारे पास CUET की आखिरी के पंद्रह से बीस दिनों के लिए कोर्सेज अवेलेबल है, जो कि काफी कम फीस पे आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, जहां पर आपकी पूरी मॉक टेस्ट प्रोवाइड की जाएगी, क्योंकि इसमें अभी आपको मॉक टेस्ट की बहुत ज्यादा जरूरत है, बहुत ज्यादा। Mock test plus video lecture plus आपके जितने भी सारी ई बुक्स वगैरह सब कुछ अभी भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे काफी कम फीस में। और काफी बच्चे अभी ज्वाइन कर रहे हैं क्योंकि आखिरी टाइम पे उनका ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है, एटलीस्ट कुछ तो उन्हें गाइडेंस मिल जाए जिससे वो तैयार हो जाए अपने एग्जाम के लिए। तो अगर आपको भी हमारे कोर्सेज को ज्वाइन करना है तो घबराना नहीं है। WhatsApp नंबर आपके स्क्रीन के ऊपर गिवन है, इस WhatsApp नंबर पर सिंपली हमें मैसेज कीजिए कि सर हमें आपका कोर्स को ज्वाइन करना है, आखिरी के पंद्रह बीस दिन वाला हमें कोर्स सेंड कर दीजिए, उसकी फीस वगैरह सारी डिटेल लिखी होगी, आप फी पे करके ज्वाइन कर सकते हो, बहुत सिंपल है, WhatsApp कर दीजिए। ओके, अब जो सबसे बड़ी अपडेट है आज की वो है कि आज आपका सेंटर आपको अलॉट किया जाएगा, आज आपका सेंटर अनाउंस होने वाला है। लेकिन अभी वीडियो मत काटिएगा ये सुन करके प्लीज, क्योंकि आप अगर अभी वीडियो स्किप कर देते हो ये सुन करके कि चलो आपको पता चल गया क्या होने वाला है, तो आप बहुत बड़ी गलती करोगे, बहुत बड़ी। कुछ ऐसी चीजें मैं आपको समझाना चाहता हूं जो आज बहुत ज्यादा जरूरी है। वो क्या है? नंबर वन कि सेंटर अलॉट, मतलब जो सेंटर आपको एलोकेट किया जाएगा, सेंटर अनाउंसमेंट, ये क्या है एग्जैक्टली में? आपने तो Admit Card आज तक सुना है ना, तो Admit Card के बारे में एक मिथ मैं क्लियर कर दूं। जो बच्चे सेंटर अनाउंसमेंट को Admit Card समझते हैं, ये Admit Card नहीं है। Admit Card दूसरी चीज है जो कि आपकी अगले महीने मतलब मई के सेकंड वीक तक कभी भी रिलीज हो सकती है। Okay, second week of May में कभी भी, उसकी एग्जैक्ट डेट अभी तक नहीं आई है, जब आएगी तो I will update, don't worry, आप चैनल को सब्सक्राइब करके बने रहो। दूसरी चीज कि ये जो सेंटर Announced होगा इसमें एग्जैक्टली होगा क्या, इसमें आपको पता चलेगा बच्चे कि आपका एग्जाम कहां पर होने वाला है, जो आपने सेंटर फिल करा है वो कहां पे है, जो आपने CUET के फॉर्म में सेंटर डाला है। एंड यदि आपको वो सेंटर नहीं पसंद आता है तो आप उसे चेंज भी कर सकते हो। वो कैसे, वो भी बता रहा हूं, लेकिन उससे पहले ये जान लो कि ये इतना जल्दी आपको क्यों बताया जा रहा है और Admit Card इतना दिन बाद क्यों आएगा। इस बात को समझो। पिछले साल यही गलती बहुत सारे बच्चों ने किया था, जिस वजह से उन्होंने अपना एग्जाम मिस कर दिया, एग्जाम ही नहीं दे पाए।
वो क्या, आपका सेंटर आपको इतनी जल्दी इसलिए बताया जा रहा है ताकि आप जहां पर आपका एग्जाम होने वाला है उस जगह के बारे में आपको पहले ही पता लग जाए, ताकि आप पहले से ही रेडी रहो कि आपको जाना कहां है। आप अपना टिकट्स वगैरह काट लो और जब आपकी Admit Card आ जाएगी तो फाइनली आप अपना टिकट काट लेना कि यहां मुझे जाना है, यहां पर एग्जाम देना है, तो भी आपको पता लग जाएगा एटलीस्ट कि आपको जाकर कहां एग्जाम देना है। अगर आपके लिए कोई अनजान शहर हो, अनजान जगह हो, तो एटलीस्ट आप पहले से अलर्ट हो जाओ। पिछले साल बहुत सारे बच्चों ने ये गलती करा था, उन्होंने इस चीज को लाइटली लिया एंड एग्जाम के टाइम पे उन्हें बहुत भागा दौड़ी करना पड़ा था अपने सेंटर पर जाने के लिए, पहुंचने के लिए। तो पहले से ही आपको मन बना लेना है कि आपको जाना कहां है। ओके, इसकी बाद जो सबसे बड़ी चीज है कि अगर आपको सेंटर पसंद नहीं आता है तो इसके लिए आपको ऑप्शन दिया जा सकता है। देखो, इसके लिए डायरेक्ट ऑप्शन नहीं दिया जाता है। बहुत बच्चे ऐसे होते हैं जिन्होंने जो सेंटर उनको अलॉट किया गया है शायद उनको वहां पे अब नहीं जाना हो या फिर कोई दिक्कतें आ गई हो, कोई प्रॉब्लम आ गई हो, तो आपको डायरेक्ट ऑप्शन तो नहीं दिया जाता है सेंटर चेंज करने का। बट हाँ, आप एनटीए को मेल वगैरह करके चेक कर सकते हो, उन्हें पूछ सकते हो कि सर हमें अपना आ, सेंटर चेंज करना है, क्या हो पाएगा नहीं हो पाएगा। उसके लिए आपको प्रॉपर प्रोसेस बताया जाएगा। तो वो चीज बुलेटिन में आएगी, आज कभी भी रिलीज हो सकती है, कभी भी एनी टाइम आप उसके लिए कनेक्टेड रहना, ठीक है। मतलब एनटीए का वेबसाइट चेक करते रहना, टाइम टू टाइम आपको पता लग जाएगा, उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। CUET का वेबसाइट चेक करते रहना, अपने पोर्टल पे जाना, आपको आपका सेंटर पता लग जाएगा आज में कभी भी। और अगर आज लेट होता है तो हो सकता है कल आए, लेकिन अगर आपके पास प्रॉपर वैलिड रीजन हो कि हाँ इस वजह से ही मुझे सेंटर चेंज करना है, वो रीजन अगर एनटीए को सही लगता है तो वो आपका सेंटर को चेंज कर सकती है। इस बात की हंड्रेड परसेंट तो गारंटी नहीं है, लेकिन अगर प्रीवियस ईयर की बात करें तो प्रीवियस ईयर में ये चीज हुआ था, सेंटर चेंज हो गई थी। तो अगर इस साल भी ये चीज होता है तो आपके लिए ही बहुत अच्छी बात होगी। ओके, बाकी आप लोग घबराए ना, आज आपका बहुत बड़ा दिन होने वाला है, आज आपका सेंटर अनाउंस होगा कि कहां जाना है। अब एग्जाम का टाइम आ चुका है, एग्जाम बहुत नजदीक है एंड मैं पक्का श्योर हूं इस बात को लेके कि आप इस एग्जाम को निकालने वाले हो। बहुत बहुत ज्यादा अच्छी स्कोर आपको आने वाली है और wish you guys all the best. आपको आखिरी के पंद्रह सोलह दिन जितने भी बचे हैं, मान के चलो इक्कीस दिन है, अभी इक्कीस तारीख से आपका एग्जाम है, लेकिन मान के चलो पंद्रह सोलह सत्रह दिन, बाकी के दो तीन दिन तो ना ही के बराबर मान लो, तो जितने भी दिन बाकी है उसमें बस आपको फोड़ देना है और अच्छे से रिवाइज कर लेना है, रिविजन शुरू कर दो और घबराओ नहीं, चैनल पे बने रहो। जितनी भी चीजें आएगी, strategy, planning, updates, each and everything तुम्हारे भैया तुम्हें बताएंगे। ओके, शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, thank you so much for watching this video. तब तक के लिए I love you guys, bye bye, tata, मिलते हैं अगले वीडियो में। लव you, जय हिंद, जय श्री राम।